दोस्तो नमस्कार इंसान के लिए पानी का कितना महतो है ये वो इंसान नहीं जान सकता है जिसके पास पानी का बंडार है या फिर यूं कहें कि जो बड़ी बड़ी सीटियों में रहते हैं वो पानी का महतो नहीं जान सकते हैं जिन्होंने आकाल देखा है पानी की बूंद पारे हैं ये तस्वीरों में जो पानी दिख रहा है आपको इस नाड़ी दिख रही है तो ये नाड़ी कहां के है तो मैं आपको बता दू ये नाड़ी बाड़ मेर की नाड़ी नाड़ी है और यहां पर यह पानी नजर आ रहा है जो यह पानी है वो कोई बरसाद से नहीं आय तो आएगा कैसे क्योंकि बाड मेर के जो नल लगे हुए हैं वो जगे जगे से ठूटे हुए हैं और उनका पानी बहकर सीधा इन नाडियों में जा रहा है और वो भी इन नाडियों में जहां इस नाडी की सफाई को किये वे कई वर्स हो गए कई साल बीद गए अब पूरी ज पंब मैरे क्या है तो बात यह है कि अधायर पाइप L ये पानी है जो वो सडकों पर बैता रहता था और इस ताने लोगों ने कई बार सिकायच करने के बाद कल जो है, इसके अधिकारी यहां पर पहुँचे और फुटवी पाई प्लेन है उसको सही किया, अब इतने तिन जो पानी जो इतने क्योंकि लोगों के घरा तक पानी नहीं पहुंच रहा है, लोग बोलते हैं का हमारे पानी नहीं आ रहा है, हमारे ये नहीं हो रहा है, हमारे पानी की किलत आगी, दरसल पानी की किलत आती कहा है तो पानी की किलत इन्हीं फूटी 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 पाइप्लाइनों की वज़े से आती है क्योंकि यह पाइप है जो और तक नहीं पहुंचा है और फिर पानी है वो लोगों तक नहीं पहुंचता है तो टूटी-फूटी पाइपलाइन होती है उनका पानी सडकों पर बह जाता है तो कहीं नाडियों में चला जाता है पानी और इस वज़े से पानी लोगों फूटी थी उसके अंदर से कितना पानी बह करके इस नाड़ी के अंदर गया है अगर यही pipeline समय रहते सही कर दी जाती तो लोगों के घरों में पानी पहुंझाता और यह लोग ना कहते कि हमारे घर में पानी नहीं आ रहा है और कितने दिनों से नहीं आ रहा है जुड़े रहे दखटक के साथ ऐसी ही तमाम वीडियोज के लिए दखटक से मैं आपका साथ ही जस्वन सिंग शिवकर